नमस्कार, मैं हूं मीनू शर्मा। सभी दर्शकों का स्वागत है Money9 के prime time show MoneyTime में। यहां मैं आपको बताऊंगी कॉर्पोरेट पॉलिसी और Personal Finance से जुड़ी खबरों के बारे में जो डालती हैं आपकी जेब पर असर। तो चलिए अब फटाफट शुरू करते हैं आज का खबरों का सफर। आज हम इंजीनियरिंग पूरी कर नौकरी ढूंढ रहे युवाओं से जुड़ी एक अहम खबर से शुरुआत करेंगे। नौकरी तलाशने की उनकी मेहनत शायद रंग ना लाए, क्योंकि IT कंपनियां नौकरियां देने के मामले में पिछड़ रही हैं। देश की IT कंपनियों ने चालू वित्त वर्ष में नई भर्तियों में बड़ी कटौती कर दी है। मार्च 2024 तक IT company करीब डेढ़ लाख ग्रेजुएट्स को नौकरी देंगी, जबकि दो साल पहले तक यहाँ कंपनियां एक वित्त वर्ष में करीब चार लाख युवाओं को नौकरी दे रही थी। पिछले दो साल में IT sector में कई नौकरियों की संख्या घट रही है। पिछले वित्त वर्ष में भी कुल दो लाख तीस हजार युवाओं को ही IT sector में नौकरी मिल पाई थी। भारत के गैर बासमती चावल के निर्यात पर लगाए गए बैन का असर पूरी दुनिया पर दिखने लगा है। सबसे ज्यादा असर अभी अमेरिका में दिख रहा है। अमेरिका में डिपार्टमेंटल स्टोर पर चावल की खरीद अचानक से बहुत ज्यादा बढ़ गई है। वहां रहने वाले भारतीय और अन्य एशियाई देशों के लोग चावल स्टोर करने लगे हैं। ये देखते हुए डिपार्टमेंटल स्टोर्स ने चावल की राशनिंग करना शुरू कर दिया है। यहाँ तक कि परिवार को चावल का एक बैग ही दिया जा रहा है। कई स्टोर्स पर तो चावल खत्म हो गए हैं। भारत से चावल का निर्यात बंद होने से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी चावल के दाम बढ़ने शुरू हो गए हैं। अगर आपके पास भी L&T का शेयर है तो ये खबर आपको खुश कर सकती है। इंजीनियरिंग कंपनी L&T पहली बार अपने शेयर बायबैक करने जा रही है। कंपनी के बोर्ड ने इसके लिए दस हजार करोड़ रुपए खर्च करने को मंजूरी दे दी है। कंपनी अपने निवेशकों से सत्रह परसेंट प्रीमियम पर शेयर वापस खरीदेगी, मतलब निवेशकों को एक झटके में मोटा मुनाफा कमाने का मौका मिलेगा। शेयर बाजार में लिस्ट होने के बाद कंपनी का ये पहला शेयर बायबैक प्रोग्राम है। टमाटर और सब्जियों की वजह से जुलाई में और बढ़ सकती है खुदरा महंगाई। अर्थशास्त्रियों का मानना है कि जुलाई में खुदरा महंगाई दर और बढ़कर साढ़े छह फीसदी तक पहुंच सकती है। इससे पहले जून में महंगाई दर बढ़कर चार दशमलव आठ एक फीसदी हो चुकी है। अगर खुदरा मुद्रास्फीति बढ़ती है तब RBI के लिए कठोर कदम उठाना मजबूरी बन जाएगा, क्योंकि महंगाई घटता देख RBI ने पिछली बार रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया था, लेकिन बढ़ती महंगाई को देखकर अब इस बात की आशंका बढ़ गई है कि RBI रेपो रेट बढ़ा सकता है। अगर आप सोना खरीदने की योजना बना रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। मंगलवार को दिल्ली सराफा बाजार में सोना लगातार दूसरे दिन सस्ता हुआ। सोना एक सौ पचास रुपए टूटकर साठ हजार दो सौ रुपए प्रति दस ग्राम पर आ गया है। वहीं चांदी की बात करें तो चांदी भी तीन सौ रुपए के नुकसान के साथ छिहत्तर हजार सात सौ रुपए प्रति किलोग्राम रह गई है। डॉलर इंडेक्स की नई ऊंचाई पर पहुंचने से कीमती धातुओं पर दबाव देखा जा रहा है।
केंद्र सरकार ने बैंकों को निर्देश दिया है कि लोन रिकवरी के मामले में थोड़ी संवेदनशीलता दिखाएं। बैंकों को सरकार ने ये हिदायत दी है कि लोन की रिकवरी के लिए कड़े कदम ना उठाए जाएं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि उनके पास इस संबंध में कई शिकायतें पहुंची है। कुछ बैंक लोन रिकवरी के लिए काफी कठोर और निर्मम तरीके अपना रहे हैं। अब उम्मीद की जा सकती है कि शायद बैंक लोन रिकवरी के लिए मानवीय कदम उठाने पर जोर दें। खाद्य महंगाई और बढ़ने की आशंका बढ़ती जा रही है। दालें, सब्जियां और अनाज के बाद अब खाने का तेल भी महंगा होने लगा है। जुलाई में अब तक सरसों का तेल और पाम तेल की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। जुलाई की शुरुआत में सरसों तेल का मॉडल भाव एक सौ तीस रुपये किलो था, जो अब बढ़कर एक सौ पैंतीस रुपये हो गया है। पाम तेल का भाव भी सौ रुपये प्रति किलो से बढ़कर एक सौ पाँच रुपये हो गया है। सूरजमुखी तेल यानी सनफ्लावर ऑयल के आयात भाव में भी दस फीसद तेजी देखने को मिली है। अफवाहों को रोकने के लिए इंटरनेट ब्लैकआउट की समस्या से अब जल्द छुटकारा मिल सकता है। दूरसंचार नियामक ट्राई एक ऐसे मैकेनिज्म पर काम कर रहा है जिससे तनाव की स्थिति में पूरी इंटरनेट सर्विस को बंद करने के बजाय केवल Social Media प्लेटफॉर्म्स को ब्लॉक किया जा सकेगा। अभी ऐसा कोई भी मैकेनिज्म नहीं है जिससे प्रशासन अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर रोक लगा सके, इसलिए किसी इलाके विशेष स्थिति को नियंत्रित करने के लिए पूरे इंटरनेट सेवा को ही बंद करना पड़ता है। अगर आप भी सही ढंग से अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल नहीं करते हैं तो ये खबर आपको ध्यान से सुननी चाहिए। आयकर विभाग ने ऐसे लोगों को नोटिस भेजना शुरू कर दिया है जो फर्जी दस्तावेज देकर आयकर रिटर्न भरते हैं और टैक्स छूट लेते हैं। इसके लिए पिछले छह सालों के आंकड़े खंगाले जा रहे हैं और अब तक एक लाख से ज्यादा लोगों को नोटिस भेजा जा चुका है। साथ में आयकर विभाग की नजर उन लोगों पर भी है जो एक से ज्यादा पैन नंबर का इस्तेमाल करते हैं। आयकर विभाग उन लोगों की जानकारी भी जुटा रहा है जो महंगी चीजों पर ज्यादा खर्च करते हैं लेकिन टैक्स नहीं चुकाते। अगर आप भी आईपीओ बाजार में पैसा लगाकर कमाई करना चाहते हैं तो आपको कल ये मौका मिलने वाला है। नोएडा के यथार्थ हॉस्पिटल का आईपीओ छब्बीस जुलाई को खुल रहा है। इस आईपीओ में अट्ठाईस जुलाई तक निवेश किया जा सकता है। कंपनी ने इशू प्राइस के लिए दो सौ अट्ठासी से लेकर तीन सौ रुपये प्रति शेयर का प्राइस बैंड तय किया है। इशू को लेकर ग्रे मार्केट से पॉजिटिव संकेत मिल रहे हैं। यहाँ कंपनी के शेयर पचहत्तर रुपए के प्रीमियम पर ट्रेड कर रहे हैं। आज की आखिरी खबर की ओर बढ़ते हैं। आखिरी खबर बैंक ग्राहकों से जुड़ी है। RBI ने बेंगलुरु के नेशनल कोऑपरेटिव Bank पर कुछ प्रतिबंध लगाए हैं। इसके तहत इस बैंक के ग्राहक अपने खाते से पचास हजार रुपए से ज्यादा की निकासी नहीं कर पाएंगे। इस बैंक की तेरह शाखाएं हैं। बैंक की कमजोर आर्थिक स्थिति को देखते हुए ये प्रतिबंध लगाए गए हैं। हालांकि RBI ने कहा है कि इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि बैंक का लाइसेंस रद्द किया गया है। बैंक का कामकाज नियमित तरीके से चलता रहेगा। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें। अब वक्त हो गया आपसे विदा लेने का। अब आपसे कल होगी मुलाकात नई खबरों और उनसे पड़ने वाले असर के साथ। आज का हमारा MoneyTime आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। बने रहे Money9 के साथ। शुभ रात्रि।